जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं बबीता। CHHATTISGARH DARSHAN दिखैया हमर जम्मो दर्शक मन के स्वागत हवे। संगवारी हो, ये बछर संस्कृत दिवस ला 19 अगस्त के मनावत हन। विश्व संस्कृत दिवस के उद्देश्य भारत के सबले प्राचीन भाषा संस्कृत के बारे में जागरूकता ला बढ़ाना और ओखर प्रचार करना हरय। संस्कृत भाषा हा साहित्य, दर्शन, गणित, विज्ञान जैसे विभिन्न क्षेत्र मन में शास्त्रीय ग्रंथ मन के आधार बनथे। संस्कृत हा दुनिया के सबले पुराना भाषा मन में एक हरय, जौन ला कई आधुनिक भारतीय भाषा मन के जननी तको माने जाथे। भारतीय धर्म संस्कृति हा संस्कृत ला देव भाषा के दर्जा दे रहिस। आज के दिवस ला मनाए के उही एक ठन उद्देश्य हरय। फिर संगवारी हो, एकर बाद घलोक भाषा हा अपन वजूद ला खोवत जाथे। अब भारत में तको विदेशी भाषा और अंग्रेजी भाषा के महत्व हा ज्यादा बाढ़ गे हे और एखरे सेती संस्कृत ला पढ़ैया, लिखैया और समझैया वाला मन के संख्या हा घलोक कम होवत जाथे। त संगवारी हो, विश्व संस्कृत दिवस के मौका मा भारतीय समुदाय ला, ये समाज ला संस्कृत के महत्ता और ओखर आवश्यकता ला याद दिलाना है। यही संकल्प लेवत हुए छत्तीसगढ़ दर्शन के आज के अंक मा देखबोन। विश्व हाथी दिवस के मौका में आयोजित हुए इस कार्यक्रम में केंद्रीय वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव हा होइन शामिल। केंद्रीय मंत्री हा मानव और हाथी द्वंद्व ला कम करे के जरूरत बताइन। आकांक्षी जिला कोरबा में डीएमएफ मदले नगर निगम क्षेत्र में सरकारी स्कूल के लइका मन ला पौष्टिक नाश्ता दे के योजना के हुई शुरुआत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान में प्रदेश भर में 9 ले 15 अगस्त तक मनाएगी स्वतंत्रता सप्ताह। हर घर तिरंगा कार्यक्रम में बड़ संख्या में लोगन मन रहिन उपस्थित। विश्व आदिवासी दिवस के मौका में सर्व आदिवासी समाज हा भिलाई में निकालिन सांस्कृतिक रैली। पारंपरिक वेशभूषा में सज के प्रस्तुत करिन आदिवासी नृत्य ला। और भिलाई के उड़ान नई दिशा स्वयं सहायता समूह के महिला मन हा बनावत है धान के बाली ले तिरंगा के बैज। विश्व हाथी दिवस के मौका में नवा रायपुर स्थित अत्याधुनिक ऑडिटोरियम दंडकारण्य के शुभारंभ करिन हे। ये कार्यक्रम में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय हा घलोक उपस्थित रहिन और हाथी दिवस के मौका में राजधानी रायपुर में तको राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम राखे रहिन हे, जौन में हाथी द्वंद्व ला कम करे के गोट कहिन और हाथी मन के संरक्षण में भारत के भूमिका ला अग्रणी बताइन हे। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव हा कहिन हे कि हाथी मन ला बचाए बर वन हा घलोक समृद्ध हो गए हे, काबर कि हाथी मन ला पारिस्थितिक तंत्र के इंजीनियर के रूप में जाने जाथे। विश्व हाथी दिवस के मौका में राजधानी रायपुर में आयोजित राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम के शुभारंभ में केंद्रीय मंत्री ह मानव और हाथी द्वंद्व ला कम करे के जरूरत बताइन हे और अपन संबोधन में कहिन कि हाथी मन के संरक्षण बर भारत के भागीदारी के प्रयास में विस्तार ले प्रकाश डालिन हे और कहिन हे कि हाथी मन के संरक्षण में भारत के अग्रणी भूमिका हवे।
सबसे बड़ी बात है कि छत्तीसगढ़ में आज उनको जो हमारे आकाशवाणी से हाथियों के मूवमेंट से जन जनता को जागृत करते हैं, उनको भी सम्मानित किया है। हाथी का चलने के कारण जो धरती पे कंपन होता है, उसको जानकारी रखते हुए एक ऐप के द्वारा हम उनका मूवमेंट कर सकें, उसके लिए भी कार्य कर रहे हैं। W Wildlife Institute of India जो है, इस प्रकार के ऐप टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन के लिए काम कर रहे हैं। कार्यक्रम के साथ हमारी महावतों के साथ और ट्रैकर्स के साथ, फील्ड स्टाफ के साथ भी बातचीत रहती है। स्टीयरिंग कमेटी की भी मीटिंग होने वाली है। और छत्तीसगढ़ में तो प्रकृति की सुंदरता है, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट कम हो, उसके लिए हम कार्य करें।
वहीं केंद्रीय मंत्री ह नवा रायपुर स्थित अरण्य भवन में छत्तीसगढ़ के इलेक्ट्रॉनिक ऑक्शन प्रणाली बर वन विभाग कोति ले बनाए गए अत्याधुनिक ऑडिटोरियम दंडकारण्य के शुभारंभ करिन हे। ये कार्यक्रम में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय, वन मंत्री केदार कश्यप और सांसद बृजमोहन अग्रवाल ह घलोक उपस्थित रहिन हे। आकांक्षी जिला कोरबा में केंद्र सरकार के खनिज न्यास मद ले स्कूल के पढ़ैया लइका मन ला पौष्टिक नाश्ता के शुरुआत करे गे हे। कोरबा जिला में उद्योग मंत्री लखनलाल देवांगन की उपस्थिति में एनटीपीसी जमनीपाली के शासकीय प्राथमिक और माध्यमिक शाला में पोषण आहार नाश्ता के शुरुआत करे गिस। नवा राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मिड डे मील के तहत सरकारी स्कूल मन में नाश्ता आहार के प्रावधान हवे। केंद्र सरकार के जिला खनिज न्यास मद ह आकांक्षी जिला कोरबा में सरकारी स्कूल के लइका मन बर वरदान साबित हुआ थे। ये योजना के माध्यम ले कोरबा नगर निगम क्षेत्र के संगे म ही पोड़ी उपरोड़ा विकासखंड के सरकारी स्कूल के लइका मन ला पौष्टिक नाश्ता के शुभारंभ करे गए हे। उद्योग मंत्री लखनलाल देवांगन के उपस्थिति में एनटीपीसी जमनीपाली स्थित शासकीय प्राथमिक और माध्यमिक शाला में पोषण आहार नाश्ता के शुरुआत करे गिस हे। मंत्री श्री देवांगन ह कहिन है कि जिला खनिज न्यास मद ले पहली चरण में कोरबा और पोड़ी उपरोड़ा ब्लॉक में ये योजना के शुरुआत करे जात हे। अवैया बेरा में जिला के सबो विद्यालय मन में ये योजना के क्रियान्वयन ला करे जाही।
प्रथम चरण में कोरबा नगर निगम क्षेत्र के क्षेत्र में प्रारंभ हो रहा है। हमारे अति पिछड़ा क्षेत्र है जो पौड़ी ब्लॉक, पौड़ी उपरोड़ा ब्लॉक, यहाँ से आज प्रारंभ हो रहा है। आज से ही अब कार्यक्रम प्रारंभ हो करेंगे और आज से सभी विद्यालय में चालू हो जाएगा। बाकी धीरे धीरे सभी विद्यालय में चालू हो, ऐसा हमारा प्रयास रहेगा।
वहीं कोरबा कलेक्टर अजीत बसंत ह बताइन है कि पहली चरण में दो विकासखंड में ये योजना के तहत मिड डे मील के पहली बिहनिया के बेरा में लइका मन ला पौष्टिक नाश्ता दे जाही।
इस योजना से इन दोनों ब्लॉक्स में लगभग चालीस हजार से ज़्यादा बच्चों को फायदा मिलेगा और योजना के तहत बच्चों को विद्यालय प्रारंभ होने से आधे घंटे के पूर्व प्रत्येक दिन अलग-अलग मेन्यू के अनुसार उनको नाश्ता प्रदान किया जाएगा।
तो आप मन ला बता दें कि नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मिड डे मील के संग सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूल मन के लइका मन ला नाश्ता मुफ्त मुहैया कराए के प्रावधान हवे। देश भर के संग म ही प्रदेश म घलोक स्वतंत्रता दिवस के सतहत्तरवीं वर्षगांठ मनाए गिसे, जेखर तैयारी ला बड़ जोर शोर से करे गिसे। उहें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान में आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत 9 ले 15 अगस्त तक स्वतंत्रता सप्ताह मनाए गिसे। हर घर तिरंगा घर घर तिरंगा कार्यक्रम में लोगन मन ह बड़ संख्या में शामिल रहिन हे। पूरा देश भर के संग म प्रदेश म घलोक स्वतंत्रता दिवस के सतहत्तरवीं वर्षगांठ मनाए गिसे, जेकर तैयारी ला बड़ जोर शोर ल करे गे रिहिसे। इही कड़ी म राजनांदगांव म हर घर तिरंगा कार्यक्रम के तहत तिरंगा रैली के आयोजन करे गे रिहिस। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ह नवा बस स्टैंड म आयोजित कार्यक्रम ला हरा झंडी दिखा के ए रैली ला रवाना करिन हे। ए बेरा म विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह, सांसद संतोष पांडे और विधायक गुरु खुशवंत साहेब के संगे म ही अउ कई झन जनप्रतिनिधि और गणमान्य नागरिक मन ह उपस्थित रहिन हे। उहें दुर्ग जिला म घलोक स्वर्गीय वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय के घुड़सवार रेजिमेंट बटालियन एनसीसी ह तिरंगा यात्रा निकाले रहिन हे। ये बेरा म लोगन मन ले अपन घर म तिरंगा फहराए के अपील करिन हे। छत्तीसगढ़ के पहली घुड़सवार रेजिमेंट एनसीसी के कैडेट अपन हाथ में तिरंगा लहराइन और भारत माता के जयकारा लगाते हुए शामिल रहिन हे।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, हर हर तिरंगा।
उहें कामधेनु विश्वविद्यालय के कुलपति doctor R R B Singh बताइन है कि विश्वविद्यालय परिसर में हर घर तिरंगा कार्यक्रम के तहत में तिरंगा यात्रा रैली के आयोजन करे गे रहिसे।
मैं संदेश यही देना चाहता हूं कि जो हमारे प्रधानमंत्री का आह्वान है, आगे में भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है दो हज़ार सैंतालीस तक, उससे जुड़ी हुई, तो इस, इस ये तभी संभव होगा जब हम सभी अनुशासन, अनुशासित रह के और अपने कर्तव्यों का पालन करते रहेंगे।
घुड़सवार रेजिमेंट बटालियन एनसीसी के लेफ्टिनेंट राजकुमार गढ़पायले ह कहिन है कि तिरंगा यात्रा के माध्यम ले हम सबो ला तिरंगा ला सम्मान देना चाहिए।
इस तिरंगा यात्रा से हम हमारे तिरंगे को सम्मान देना चाहते हैं। हर देशवासी, हर युवा, सभी जनों के मन में इस तिरंगे के प्रति सम्मान रहे, इसलिए तिरंगा यात्रा निकाली गई है।
एनसीसी कैडेट ह कहिन है कि हर घर तिरंगा अभियान तिरंगा के प्रति हमर प्रतिबद्धता और जुड़ाव ला देखथेन।
ज़्यादातर हम देखते हैं कि तिरंगा हमारे व्यक्तिगत तौर पे नहीं, प्रशासनिक और संस्थागत रूप से इस, इस अभियान के तहत हर घर में तिरंगा होना है और इसके साथ-साथ हमारा जुड़ाव तिरंगा के प्रति और हमारे देश के प्रति प्रतिबद्धता, प्रतिबद्धता को दिखाना है।
प्रधानमंत्री जी ने एक आज़ादी का अमृत महोत्सव करके अभियान चालू किया था। उसके तहत हुआ ये कि जो पहले के समय पे ये रहता था कि तिरंगा जो है वो सिर्फ संस्थाओं में ही फहराया जाता था, परंतु उसके उपरांत हमने एक एकता का प्रतीक के तौर पे हर घर तिरंगा का एक मुहिम चला है।
और वैसे ही मुंगेली जिला में घलोक विकासखंड मुंगेली, पथरिया और लोरमी के कई स्कूल मन में हर घर तिरंगा कार्यक्रम के आयोजन करे गे रहिस हे, जेमा सहायक परियोजना अधिकारी आकाश परिहार ह बताइन है कि पूरा देश और राज्य बर मुंगेली जिला में घलोक शिक्षा विभाग के अंतर्गत घर घर तिरंगा कार्यक्रम आयोजित करे जात है, जेकर उद्देश्य आम नागरिक मन में देशभक्ति के भावना ला जगाना है और राष्ट्रीय ध्वज के प्रति सम्मान ला बढ़ाना है। विश्व आदिवासी दिवस के मौका में भिलाई में आदिवासी समुदाय के लोगन मन हा पारंपरिक वेशभूषा पहिर के आदिवासी नृत्य के प्रदर्शन करीन है और यही मौका में सांस्कृतिक रैली घलोक निकाले रहीन, जेकर उद्देश्य जल, जंगल और जमीन के रक्षा के संग एकता और भाईचारा के संदेश देना रही से। विश्व आदिवासी दिवस के मौका में सर्व आदिवासी समाज हा भिलाई में सांस्कृतिक रैली निकाले रहीन। ये रैली में आदिवासी समुदाय के लोगन मन हा पारंपरिक वेशभूषा पहिर के आदिवासी नृत्य के प्रदर्शन करीन है। समाज प्रमुख ह बताइन है कि आयोजन के उद्देश्य जल, जंगल और जमीन के रक्षा के संगे में ही एकता और भाईचारा के संदेश देना हरय।
आज है 9 अगस्त, मूल निवासी फेस्टिवल है हमार, और आज हमन बिल्कुल, अ, हमार संवैधानिक जो है, अ, जो चिंतन मनन बा हमन एक विशेष दे हमार संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित ओकर जो है भारत देश में ओकरे तरह छत्तीसगढ़ में और आज भिलाई नगर में हमन पूरा दुर्ग जिला के एक खास रैली है, हमारे सांस्कृतिक रैली है, उसके माध्यम से मनाता।
हमारा जो उद्देश्य है जल जंगल जमीन में हमारा रहन सहन खान पान वहाँ होता है। हम जंगलों की रक्षा करते हैं जो पर्यावरण के लिए सिर्फ आदिवासी नहीं, हर समाज को, हर मानव को, हर प्राणी को चाहिए जंगल को बचाने का। तो इस जंगल को बचाना एक हमारा ये भी संदेश है, पर्यावरण को सुरक्षित करना है, शांति, सद्भाव और एकता की भावना बनाए रखना, ये हमारा मुख्य उद्देश्य है।
वहीं भिलाई के सेक्टर 10 स्थित ग्लोबल चौक ले शुरू हुई ये रैली हा सेक्टर 1 स्थित नेहरू सांस्कृतिक भवन में संपन्न हुई और एक बाद में आमसभा के आयोजन घलोक करे गे रही से। धान के बाली ले तिरंगा बैच बना के आजादी के परब ला खास बनाए बर भिलाई के उड़ान स्वयं सहायता समूह के महिला मन हा जुटे हवे। ये महिला मन हा धान के बाली मन ले तिरंगा बैच के निर्माण करत है और संग में ही धान ले महिला मन हा राखी घलोक बनावत है, जेकर बाजार में बड़ मांग हवे।
धान के कटोरा कहे जाने वाला छत्तीसगढ़ में धान के बाली के घलोक बड़ विशेष महत्व हवे। एला देखत हुए समूह के महिला मन ह एकर उपयोग करके तिरंगा बैच के निर्माण करत हे। भिलाई के उड़ान स्वयं सहायता समूह के महिला मन ह धान के बाली ले तिरंगा बैच के निर्माण करके आजादी के परब ला खास बनाए में जुटे हवे। ये महिला मन ह धान के बाली ले तिरंगा बैच के निर्माण करिन और एकर बिक्री करके बढ़िया लाभ कमाइन हे। महिला मन के बनाए ये आकर्षक बैच के छत्तीसगढ़ के संगे म ही दूसर प्रदेश मन म घलोक बड़ मांग रहिन हे। धान के बाली के उपयोग करके मन ह बड़ बारीकी लेकर निर्माण करके तिरंगा के आकार दिन हे। समूह के अध्यक्ष निधि चंद्राकर ह बताइन हे कि बीते बछर ले बैच के निर्माण करत हे और अभी तक ले पचास हजार ले ज्यादा तिरंगा बैच समूह के महिला मन ह बना चुके हे।
हमारे छत्तीसगढ़ का धान है उसको प्रमोट करने के लिए हम लोग, अ, जो धान का बैच, तिरंगा बैच बनाना शुरुआत किए। इसकी शुरुआत जो थी वो आज़ादी के पचासवें अमृत महोत्सव जब सारा देश मना रहा था तब हम हम लोगों ने ये तिरंगा बैच बनाया और इसके बाद इसकी डिमांड इतनी ज़्यादा बढ़ी कि हम लोगों ने, अ, बहुत सारे संस्था और समूह की महिलाओं को ये तिरंगा बैच बनाना सीखा है।
उहें समूह ले जुड़े दूसर महिला मन बताइन है कि बैच के संगे म ही मन ला अउ कई ठन चीज के निर्माण करत हे, जेखर से मन ला आर्थिक रूप ले लाभ होवत हे।
इस बार हम लोग धान से बैच बना रहे हैं जो बहुत ही अच्छा हुआ है और हमें भी अपने लिए कुछ मिला है।
ऐसे ही अभी, अ, पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य में हम लोगों ने, अ, धान के बैच से धान का बैच बना रहे हैं, जो काफ़ी अच्छा उस, मतलब उसका वो रिजल्ट रहा। काफ़ी लोगों ने सराहा भी और डिमांड भी है इसकी। हम लोगों ने प्रदेश के बाहर भी इसे भेजा है।
तो आप मन ला बता दें कि उड़ान नई दिशा समूह के महिला मन ह राखी के घलोक निर्माण करत हे, जेकर डिमांड सात समुंदर पार तक हवे। त संगवारी हो और मिलबो इही द्वार के इही बेरा मा एक ठन नव अंक लेके। बबीता मार्कंडेला दो विदा, जय जोहार।